राणावत डाइट में आपका स्वागत है। जय श्री रामाकृष्ण। आज आपको लिंग से संबंधित भ्रांतियाँ है, उसके बारे में बताऊँ। कई बार कुछ लोग लिंग से संबंधित लंबी लंबी बातें करते हैं, बड़ी बातें करते हैं, साइज़ के बारे में आठ इंची, नौ इंची इस प्रकार बताते हैं। ये सारे व्यर्थ की बातें हैं। लिंग की लंबाई से वैवाहिक जीवन में कोई लेना देना नहीं होता है। संतुष्टि होना महत्वपूर्ण है। हस्तमैथुन वालों के लिए इंद्रिय का छोटा होना, लिंग का छोटा होना एक सामान्य बात है। डायबिटीज़ के पेशेंट हों या कुछ जो मोटी तोंद वाले व्यक्ति हैं, उन लोगों में इंद्रिय का छोटा होना जितनी बीमारी नहीं होती है उससे ज़्यादा वह मनोभ्रम में जीता है। ये सब जानने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर करें ताकि लोगों को सार्थक, यथार्थ, अच्छी जानकारी मिल सके। मैं डॉक्टर Raghunath Singh Ranawat, साइकोलॉजिस्ट और डाइटिशियन, आज आपको बता रहा हूँ समाधिपाद। समाधिपाद में क्या वर्णन दिए हुए हैं, उसके दो वर्णन को आप बता रहा हूँ किस प्रकार मनुष्य एक भ्रमित होता है। विप्रियो मिथ्या ज्ञान मत दृप प्रतिष्ठम, अर्थात विप्रिय मिथ्या ज्ञान है क्योंकि वह पदार्थ के स्वरूप में प्रतिष्ठित नहीं है। इस भाव से विप्रिय वृत्ति एक प्रकार का भ्रांत ज्ञान है क्योंकि तत्व संबंधित पदार्थ में उस रूप में नहीं मिलता है। कैसे? जैसे ये समझ लीजिए, व्यक्ति रात को कहीं गुजरता है और उसे सांप की आकृति दिखती है और उसे सांप समझ लेता है, पर जब वह सवेरे वहीं से गुजरता है और उस प्रकाश में दिखता है कि रात को जिस स्थान पे मुझे सांप दिखा था वो यों का त्यों पड़ा है, वो सांप नहीं रस्सी है। अर्थात एबनॉर्मल साइकोलॉजी भी यही कहती है। मैंने जो भी आपको बताया था समाधिपाद एक एंटिक साइकोलॉजी है और वर्तमान में एबनॉर्मल साइकोलॉजी यही भी कहता है कि आप ब्रह्म में, ब्रह्म से बाहर आइए और ब्रह्म से रहने वाला आदमी जो शब्द ज्ञानुपाती वस्तु शून्य विकल्प के रूप में कैसे होता है। शब्द ज्ञानुपाती वस्तु शून्य विकल्प अर्थात वह व्यक्ति सबसे उत्पन्न ज्ञान अनुगमन करने वाली एक चित्तवृत्ति होती है, वह विषय में शून्य होती है। वही विकल्प शून्य वृत्ति कहलाती है। जो विकल्प हमारे चित्त में उत्पन्न होने वाली एक ऐसी वृत्ति शब्द है जो उत्पन्न होती है, परंतु भौतिक बोध्यामान वस्तु के अस्तित्व में रहित होती है। कैसे? जैसे खरगोश के सिर पर सिंह, आकाश के फूल या बंदिया स्त्री के पुत्र, इस प्रकार आदमी जो शब्द का ज्ञान है वहाँ पे परिपूर्ण नहीं होता है और अपने मनोजन्य शब्द की उत्पत्ति कर लेता है, जबकि ऐसा होता नहीं है वास्तविक जीवन में। इसलिए मेरा कहना यही है कि लिंग के अंदर जो व्यक्ति शून्य भावग्रस्त हो या विप्रय भ्रम से हो, इस प्रकार से एक व्यक्ति अपने आप को ठगाया हुआ महसूस करता है, ठगता जाता है ज़िंदगी में। लिंग की जो लंबाई लोग भ्रामक बताते हैं उससे उसका कोई लेना देना नहीं होता है। स्त्री को जो संतुष्टि मिलती है वो अग्रभाग ऊपरी भाग से मिलती है योनि की, न कि अंदर लंबाई से। आगे बच्छादानी होती है, गर्भाशय होता है, ऐसा नहीं होता है कि वो आगे तक पूर्ति हो। इसलिए भ्रामक ज्ञान से निकलिए। हाँ, हो सकता है लंबाई कम की वजह से शीघ्रपतन की अगर कोई शिकायत है तो निदान कराना ज़रूरी होता है और उसके लिए मेडिसिन से ज़्यादा साइकोलॉजिकल इफेक्ट होता है। आपको परामर्श की आवश्यकता है, परामर्श लेंगे उसके लिए धैर्य धीरज की आवश्यकता है और जैसे धीरज लेंगे और आपको प्रेरणाएं निरंतर मिलेगी अभ्यास की तो आप ठीक हो सकते हैं। बाकी अन्यथा आप घूमते रहेंगे, पैसों से बर्बाद होंगे, रास्ता कुछ भी नहीं है। विश्व समुदाय के अंदर आप कहीं भी जाएंगे, इसके नाप को लेकर किसी भी मेडिकल बोर्ड में आप देखेंगे सामान्य अवस्थाएं मानी गई है उनकी। इसलिए आप भ्रामक अवस्थाओं में न रहें, मस्त रहें, स्वस्थ रहें। कोई भी टिप्पणी है, टिप्पणी का जवाब सभी तरीके लोगों को टिप्पणी का जवाब दिया जाएगा। और व्हाट्सएप पे हम लंबी वार्ताएं नहीं कर सकते हैं, नंबर दिखने से लोग लंबी वार्ताओं में उलझ जाते हैं, इसलिए हम लंबी वार्ताएं करने में भी असमर्थ हैं। जिनको इलाज दिया जा रहा है, जिनको आवश्यकता है, उनको हम जवाब देंगे, दूसरों को संभव नहीं है। मिलते रहें नए अपडेट वीडियो तक, मिलते हैं। जय हिंद।